जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। सारी संगत को जय गुरुजी। संगत जी, आज हम एक अंकल जी का सत्संग सुनेंगे जिसमें उन्होंने बहुत अच्छे से बताया है कि गुरुजी से अरदास करते ही कैसे पूरी हो जाती है, कैसे गुरुजी आपकी हर विशेष को पूरी कर देते हैं, कैसे आपको दर्शन देते हैं। तो चलिए अंकल जी का सत्संग सुनते हैं।
जय गुरु जी आंटी जी, शुक्राना गुरु जी आंटी जी। आंटी जी आज मैंने आपको एक पिक्चर भेजी जिसमें मैंने आपसे पूछा था कि ये ओम है। तो आंटी जी एक्चुअल में हुआ क्या था, आपने दो दिन पहले एक सत्संग अंकल जी का अपलोड किया था जिसमें इफ़ और बट का मेंशन हुआ था। उसी में उनका एक सत्संग है जिसमें उनको सत्संग जी को फुलके में ओम नज़र आया था। तो एक्चुअल में आज मैं दो दिन बाद वो सत्संग सुन रहा था, परसों का शायद वो सत्संग था, और मैं आज लंच में वो सुन रहा था। तो सुनते सुनते ही मैं खाना भी खा रहा था। तो उसी टाइम जब ये वाक्य सामने आया, मुझे सुनाई दिया, तो मैंने उसी टाइम स्टॉप करके गुरुजी से बोला, मैंने आज तक मेरे मेरे उसमें गुरु साहब कभी ऐसा मुझे नहीं दिखा कि ओम आया हो। आप यकीन नहीं करेंगे, सामने मेरी रोटी पड़ी थी और मैंने ऊपर उसको देखा उल्टे करके, मुझे वो ओम नज़र आ गया। उसका मैंने क्लिक लिया और फिर मैंने आपको पोस्ट किया कि आंटी जी आप कंफर्म कीजिए कि ये ओम है या क्या है। तो आंटी जी आप खुद देखिए, मिनट्स में, सेकंड्स में मुझे गुरुजी ने उसी टाइम आंसर दिया कि ये ले, तूने कहा था कि ओम नहीं देखा आज तक तूने तेरे घर में रोटी में, तो आज तू ओम देख ले। तो आंटी जी बहुत बहुत शुक्राना गुरु साहब जी का, बहुत बहुत शुक्राना गुरु साहब जी का, बहुत बहुत शुक्राना गुरु साहब जी का। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी, शुक्राना आंटी जी। प्लीज़ ये छोटा सा सत्संग है, मैं चाहता हूँ कि आप इसे ब्रॉडकास्ट करेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। शुक्राना aunty ji।
Thank you so much uncle ji, आपका सत्संग बहुत प्यारा था। आपने बहुत अच्छे से समझाया कि गुरुजी कैसे अरदास पूरी करते हैं और अपने दर्शन कैसे देते हैं। हमारे बोलते ही कैसे गुरुजी दर्शन दे देते हैं, गुरुजी हमारी विशेष को कैसे पूरा करते हैं। हर संगत के मन में भी यही आता है जब भी वो ये सत्संग सुनती हैं कि किसी संगत को गुरुजी ने बटरफ्लाई के रूप में दर्शन दिए, रोटी प्रसाद में या रोटी में ओम के दर्शन दिए, चाय प्रसाद में या चाय में ओम के दर्शन दिए, तितली के रूप में दर्शन दिए, तो हमें दर्शन क्यों नहीं मिलते। जैसे ही हमारे मन में ये थॉट आता है, गुरुजी उसको किसी ना किसी तरीके से पूरा कर ही देते हैं। गुरुजी बहुत सारे रूपों में दर्शन देते हैं, हमें बस उनके दर्शन को समझने की ज़रूरत होती है कि गुरुजी हमें किस रूप में आकर ब्लेस कर रहे हैं। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।